हाई गाइज, आज मैंने डांत का ट्रीटमेंट करवाया तीन डांत, एक दांत कराब होने के कारण मेरे दो डांत होड़ी और उसका ट्रीटमेंट करवाया है जस्त अभी आयो हूं, ब्रेटमे अबॉला है एक घेंटा कुछ खाना पिना नहीं मैं बोल रही हूं मैं फिर भी बोल रही हूं और क्या सेम टाइम पर हम लोग घर पहुंचे आइशा आने वाली है अभी आइशा की बस आएगी आइशा को पिक करूँगी फिर उसके बाद घर जाओंगी डोक्टर इतनी जाद अच्छी मिल गई है ना मतलब अच्छे से यह ज प्रेस करने के लिए बोला उसने की प्रेस करके लखो घर जाओंगी फिर खाना माना बनाओंगी आज कुछ भी नी बनाया हुगा अशा का पास्ता पड़ा यहां तो पास्ता खा लेगी और सही टाइम पे हम लोग आये उसने पूरा टाइम सही लगा के और मुझे फ्री कर दिया कि हम लोग घर पे आ सके और यहां पर टैक्सी है तो वह हमने कर ली थी इजीली पोँच गे एक मिनट में टैक्सी आ जाती है वह बहुत अच्छी चीज़ आप रड़ी हो के बाह निकलो आप पोल करो बतलब वह एप जो उता हो यूज करो एक मिनट में टैक्सी आ जा तो अभी यहां पर मैं वेट कर रही हूं आईशा की यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर आएगी टैक्सी टैक्सी नहीं आईशा की स्कूल बस तो उसको पिक करूंगे मैं यहां पर तो इसकी स्कूल बस आएगी मैं अभी इसको यहां से पिक करूंगी बाकी घर जाके ब जो भी लोग बिमार होते हैं गोंते हैं काफी होजाते ओनगी काफी लोग है जो ठीक हो जाते हैं और भाई लेकि गया था पापा को आज वहां पे तो यह दिखिये यहां से गाशनी काफी काफी इसी की history है क्या आप से नुटा करें अख सकते हैं तो बहुत है मजा है मुझे पीच्छे देखके यहां प Essenaly updatly bag ऐसे वेवाक सब्सकिनुमिक को डाल लिया थैसे मिल आइसे ज्वारोश को दाल रिए वाईसे मिल अखिंव को डाली स्वाइन ऐल आइसे ज्यएं को होता है आईशे घोड़ा नो इस लोकिंग व्यूटिफूल तो फाइनली आइशे गए उसके अंदर आ गई है जो हमने बैग भाई किया था यह यह पाई नी रही तो अभी लेकर जलते हैं देखते हैं बच्छों का राक्षन है सेम बंडर टैडी वेर बैग नहीं होता जो चा रेक्षिछा अच्छे यहाँ हैसी आख हो सी ऩरी गजाँ लग सी को जावन यह वर जैजलीर कोई सी कोता थासी कों सिस्थम्य को सी यह थे लोग तो फाइन्यी निलिए टेटिन रहाएलो श।ो फाइनली निकल गया रोक्सि निकल किया अगे उसके लाएम खोलाइ से टॉस्मांइ बाही कितना जादा और उसको वो फाइनली निकालना पड़ा निकालना है क्या पड़ा आधे तो वो खुद ही निकल गए इसमें से बैंक में सिवार यह दिखिए यहां बैखिए यहां बैखिए लोग से नीद आ रही है सो जाएगी आपको एक चीज दिखाने है यह देखिए मैंने एक ब्रेस्टेट होती है तो यह कहते हैं कि health के लिए बहुत अच्छा होता है तो उसमें उन्होंने इतने प्यारे से मतलब box में रखा था इतना अच्छा लग रहा था तो मैंने उसे बाई किया जब बाई किया है तो उसे हाथ में पहना यह से करके और यह हलका सा मुझे टाइट है यह है तो मेरे पास एक वोच भी थी तो वह पहने तो उसकर जो टैप नहीं कहते है उसे वह वह रबर टाइप का होता अंदर उसके लास्टिक टाइप का होता है तो वह मुझे ताइट मैंने कर वाली गलती से तो बाद में मुझे ऐसे लगे मुझे एडिटेशन होती है जैसे क तो फिर यह भी अभी आ गया तो थल्क आसा टाइट है बट कहते हैं से हैल्थ आपको किसी को पता होगा तो बताना जरूर यह सारे तरह के अलग लग कलर के मोती पहने से कुछ हेल्थ पे इस्यू मतलब रिलैक्सेशन होती है कुछ ऐसे होता है बैनिफिट होता है इसका की कुछ पहनने का तो मैंने मंगवा लिया है तो अभी पहन के देखते हैं इसको कैसे है तो यह पता चलेगा फिर मैं आपको बताओं कि फिर आभी बाई करना बट इसके सबसे अजीब से चीज मुझे यह लगी कि इतना कॉसली अब अधाया है आपको बताया था वन निकाल दिया से कोटन रख और गया तो मैं बोल सकते हूं से मैंने हाज कितने दिन बाद देर बाद मेंने खाना कगा यह पता मेंने सब्सक्रास लिए यह वो दान्तों कि विना बहुत जादा मुश्किल चीज़ें हो जाती है अगर सोचा नहीं यार मेरे से नहीं बरदाश होड़ा तो करवाना यह बहुत ज़्यादा जरूरी है तो करवा के आगे कोटन निकाल दिया यहां पे दो कैप वह इकठी थी वह निकल गी थी वह फिक्स करवाई और एक दांत की वह फिलिंग करवाई बस और आपको बता है उसके करवाओ अपने भी दांतों को करवाओ क्यूंकि अगर आप आज करते हो ना कि कल करवाएंगे परसो करवाएंगे तो और जादा जाके खराब हो जाएंगे फिर आप भी तो बहुत जादा एक्सपैंसिव हो गया इंडिया में में साधे 9000 का एक कैप करवाया था आज सेटी सुख़ा ती सरह है वहाँ बहुत जलदी खराब होते हैं तो मैं कोई योगा गड़ती हूं तो ढजकते हैं शेनाज गिल की शेनाज गिल ने बता दिए हैं अपने सिक्रेट सारे लोगों को शेनाज गिल पहले काफिदे से यह कहती हुई नज़र आ रही थी गाईस ना तो म कि मैं जिनके साथ योगा करती हूं जो मुझे योगा टीचर जो मेरे योगा टीचर है मुझे टीचर सिखाते हैं योगा उनकी बात कर रही थी शिनाज गिल तो सब को पता चल गया कि योगा शिनाज गिल करती है और शिनाज ने थोड़े पहले रिवील कर भी दिया था कि मैं योगा करती हूँ अभी मेरे योगा टीचर है मैं योगा करती हूँ पहले शिनाज गिल कहती थी कि भई मैंने खाने पीने में कंट्रोल किया है उसके लावा कुछ नहीं किया और शिनाज ने अपनी जो डाइट वाली चीजे थी वो भी शाथ में शेयर की है कि कहां से वो होते हैं पर सिर्फ पिल्स का के वेटलूस नहीं करना है ये काफी लोगों को मन में होता है और को भी में बहुत साहथ प्रोडेक्स होते हैं जो लोग यूज करते हैं सुछते हैं ने एक चीज़ की एर जुरू दे रही है बट वो इम्यूंटी बूस्ट चीजे करते हैं जो शिनास खाके और मैं भी खा रही हूं उसके साथ में काफी चीज़े तो जो खाके वेट लूज करते हैं वेट लूज सिर्फ उससे नहीं होता वह सिर्फ इम्म्यून्टी बूस्ट है कि अपनी एनर्जी बनाने के लिए जैसे कोविड आया था तभी लोग ब्यू कर सकते हैं तो ये सच्छा ही है मैं आपको सही से बोल रही हूं क्राइब तो आपके लेट करोगे तो भी आपको वेट लूजन नहीं होगा आपको दोनु चीज़ें करने पडेंगी ठोड़ी डाइट में ध्यान देना पड़ेगा और अपनी वेट लूज के लिए एकसरसा करना चाहते हैं शेनाज की चिप्स को थोड़ा सा फोलो तो कीजिए थोड़ी सी राइख हमसे भी ले लीजिए तो बने रिये सीमन के साथ पर मोर अब डेस वीडियो को लाइक शेयर को में जूर कीजिए व्लोग अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा शेनाज के फैन हैं तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा थैंक यूफर वाचिंग बने रिये सीमन के साथ मोर अब डेस